तो मेरा नम है अंग्धित कुमार आप देख रहे हैं एक है यूटीब चैनल को फ़रे गाइस फोटो फोटो खेलने के दौर में गाइस हम लोग ने कुछ वीडियो पहले बना रखे हैं बात करें गाइस बेसिक फोटोग्राफी की कॉंसेट में तो गाइस अगर आपका कॉंसेट अभी तर क्लियर नहीं है बेसिक फोटोग्राफी को ले करके तो गाइस इस पर्टिकॉलर रिस्पेक्ट में एक वीडियो पहले बना हुआ है इसका लिंक नीचे डिस्केशन में दिया रहेगा तो आप जगर के चेकाउट कर सकते हो बात कहा है है आज की वीडियो में अज की वीडियो में लोग एक षिटेप आदे हो चलते हैं और चाहिए बन चैने कुछ कमई रूज के बारे में जो फोटोग्राफी में काफी इम्पार्टन रोल प्ले करते हैं और ज्यादा तींबेस नहीं करते हैं डाटटि किसी भी फोटो को अच्छा प्रेजंट करने के लिए कुछ पर्टिकुलर एफर्ट्स ज़रूर होते हैं और उसी एफर्ट्स को कंचेडरेशन में रखते हुए कुछ पर्टिकुलर रूल्स भी बनाया गया है फोटोग्राफिक फील में तो इस पर्टिकुलर रूल्स को नही केबल DSLR से शूट करते हैं धियान रखना जाए है साथ ही साथ गाइज यह मोबाइल फोटोग्राफिस में भी सेम इंपॉर्टेंस रख तो गाइज स्टार्ट करता है मारे पहले रूल के साथ हो गाइज पहला रूल जाए हो यहां पर सिमेट्री अब गाइज नॉर्मन ही यह काफी अच्छा एफेक्ट जालता है आपके मोबाइल फोन फोटोग्राफिस में और यह आपके ऑब्जेट को एक इंपॉर्टेंट रोल यहां पर प्रोवाइड करता है एक फोकस भी काफी बड़ा इंपॉर्टेंस रखता है फोटोग्राफिस में अगर आप मेरे फोकस का ही खेद होता है कभी मैं किसी अपजेट पर फोकस से ही मैं गेm झेवता हूं simply एक पर्टूपिलर फोटो में जब आप क्लिक करते हो जो आपके फ्रेम में भी मैं दिख रहा हूं उसमें इधर आपको बैक्स में बहुत सारे चीज़ इक को प्रवाइड होंगे, guys ये सारे चीज़ आपके एक focus में आते हैं, और guys एक particular focus में 1 million से जादा objects focus में आ सकते हैं तो guys ये एक बहुत बड़ा point रहता है कि आप अपने major object पे अच्छा सा focus करो, portrait shots काफी अच्छे होते हैं guys particular circumstances पे, but अगर आपके पस ऐसा कुछ scene है जो बहुत सुंदर है, बड़ फिर भी उसमें एक object आपको focus करना, बड़ पीचे का background भी destroy नहीं करना, तो आप pre-editing से उस particular चीज़ को focus में ला सकते हो बात करें guys, next rule की तो guys यहाँ पे rule आता है rule of thirds अब guys ये rule of thirds भी काफी important rule प्ले करता है photographic session में simply guys, ये rule भी दो parts में divided, जिसमें ये से consideration में number के rule ले सकते है या फिर composition simply guys, अगर number की तरफ जाए तो guys आप किसी भी odd number के photograph को ज़्यादा अच्छा prefer करोगे as compared to even number of photographs, किसी भी particular group है, बड़ा सा group है तो उसमें number को आपके सामने कुछ जादा अच्छा आता है next अगर बात करें इस composition के तो composition में guys, आप अपने frame के photo frame जो आपके सामने आता है starting में simply guys, उससे आप अपने greets में divide कर सकते हो, of three अब of three में जब divide कर दो guys, आपके पास nine different blocks आपके पास provider हो जाता है, जिसमें आप अपने photograph के साथ अच्छे से खेल सकते हो, इस particular चीज़ पर मैं डिटेल में और एक video बनाने वाला हूँ, तो stay tuned with my channel आप guys, इस पेसलियार अभी setups थोड़ा सा पुरान आपको देखने लग रहा होगा अभी setup पूरी तरीके सा तयार नहीं है, but मैं पूरी तरीके सा process कर रहा हूँ, एक सुन्दर सा setup बनाने का उसे बाद आपको अच्छे अच्छे content मिल जाएगा इसका यह मतलब नहीं है कि AKS के पास resource खतम हो गया, तो simply guys, stay tuned with my video, subscribe कर दो इस वाले maximum low, मैं जहां तक देखा हूँ, maximum low mid-ground से ही photo अपना सुरू कर देते हैं, but उसी camera angle को थोड़ा सा पीछे लागर कर अगर हम foreground को इसके photograph में include कर सके, तो आप लोगों को कुछ अलग सा experience देखने में मिलेगा, और guys, आपके viewers को फोटोग्राफ जादा preferable लगें बात करें guys, अंतिम में एक last update की या फिर last एक rule की guys, तो basic सा rule है guys, fill the frame, अब guys यह जो rule है, यह rules भी काफ़े important वालता है, किसी एक particular चीज को focus करने के, अब guys कोई भी object का अगर आप photo घीच रहे हो चाहे हो एक bird हो, kitten हो cat हो, flowers हो या जो भी आपका subject है आपके पास, उस subject पे एक extreme focus डाने के लाइस, वो आपके photo frame को fill करना चाहिए, अब guys आसे, मैं किसी भी particular photo को click करूँ, बट ऐसे बहुत सारे बहुत दूर के distance से click करूँगा, तो उसमें बहुत सारे objects आएंगे, और जो आपका viewer है, उसे confusion होगा कि main इसका attraction किदर है, में लिए आप pre addition से अगर focus भी कर लोको तो भी एक मतलब अलग सा वहाँ पे effect आता है तो guys, सबसे best option इसका यही है कि fill the frame, simply guys जो भी photograph कीचो, वो पूरे frame को cover करें, थोड़ा सा edges अगर छुट जाए यहाँ पर होता है कि main object को आपको photo click कर रहा है तो guys, फिर सबसाना चाहूंगा आज के rules को follow करते हुए photographs लेने में बहुत मज़ा आने वाला है जब तक आपका basics clear नहीं है जब तक आपके basics hands आपके camera पे set नहीं है इस rules पर आप proceed नहीं कर सकते हो तो guys, उसे follow करने के लिए आप मेरे पिछले वाले वीडियो को देख सकते हो link नीचे description में दिया होगा और guys, last rule की अगर बाप करे guys, don't follow any rules इसका update guys, आपको पिछले वाले वीडियो में मिल चुका होगा, नहीं मिला है तो नीचे description में ज़रूर जाओ so guys, आज के वीडियो में कुछ इतना ही अगर वीडियो अच्छा लगा guys, informative लगा आप से related लगा तो make sure के आप मेरे वीडियो को like कर दो, subscribe कर दो इस वाले चैनल को ऐसे कोई बंद ऐसे घुमते फिर तो YouTube पे मेरे चैनल पे आ गया है और मेरे resource फोड़ा अच्छा खता लगाए guys, subscribe कर दो, bell icon दबादो क्योंकि मैं आज़े technical updates ला देता हूँ और वाइस photography के लिए मुझे एकर follow करना है तो आप मेरे Instagram ID पे जा सकते हो ak.clix.com so guys, thanks, watch it